Jagdish Sharma, सबसे पहला सवाल आपसे कि भाई अगर आपने तय ही कर लिया था कि नहीं हम चुनौती देंगे एनडीए के कैंडिडेट को और हम नहीं मानेंगे सर्वसम्मति से जो एक तरीके से स्पीकर चुनने की परंपरा रही है, संसदीय परंपरा जो कि पिछले सत्तर सालों से ज्यादा समय से चली आ रही है, अगर उसको नहीं भी मानने का आपने फैसला किया तो कम से कम आपस में तो रा, राय मशवरा कर लिया होता, आपस में तो सलाह मशवरा कर लिया होता।
देखिए रंजीत भाई, ये तो आप कह रहे हैं और देश की जनता देख रही है, अंदर क्या हुआ ये बात तो आप नहीं जानते हैं। समय का इंतजार करना चाहिए था, इतनी जल्दी खुलासे नहीं करने चाहिए था आपको। और रही बात के करना क्यों पड़ा, आपने पिछली लोकसभा में देखा किस तरह से जो मेंबर पार्लियामेंट को मुकदमा बाहर कर दिया गया, बाहर बैठा दिया गया, मन मर्जी फैसले करें। कहीं ना कहीं आप एक पत्रकार हैं, अच्छे पत्रकार हैं, जेन्युइन इस तरह बताते कि इसलिए डिप्टी सीएम, अगर वो हम ले लीजिए, हम तो पिछली बार भी दे दिया था, पर क्या अगर ये दे दें डिप्टी सीएम, भाई जब स्पीकर बैठा है तो आप सोचो बीमार भी हो सकता है, पेट में दर्द भी हो सकता है, डिप्टी स्पीकर काम करेगा, तो इसमें बुरी क्या बात थी, इसमें क्या झगड़ा करना चाहिए था, दे देते। जब आप समर्थन मांगने हैं तो समर्थन देना भी सीखो, सबका साथ सबका विकास तो जब समझ में आता, पर इनको तो अपना वही दिखाना है ना, हमने क्या करना क्या लूटना है। आज आप पार्लियामेंट में आप देख रहे हैं, आज शपथ ले रहे हैं, ये कोई कहीं के नारे लगा रहा है, कोई जय हिंदू राष्ट्र कह रहा है, इनके खिलाफ कार्रवाई करनी चाहिए, ये हमारे संविधान में नहीं है। तुरंत डबल इंजन के सरकार को राष्ट्रपति को इन पर एक्शन लेना चाहिए, ये भी चर्चा होनी चाहिए। कहना क्या मैं समझता हूं rahul gandhi जो संविधान की किताब उठा रहे हैं, पहले दिन से कह रहे हैं संविधान का मजाक उड़ाएंगे और उड़ रहा है।
ठीक है, तो तो भाई जो, जो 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 संविधान की किताब उठाने वाले लोग हैं, जो संविधान की किताब चमका रहे हैं सदन में और सदन के बाहर, उनसे उन्हीं से तो ये सवाल किया जा रहा है कि भाई अगर अगर आपको इतनी संसदीय परंपराओं की फिक्र है तो आप इन, जरा उसका ध्यान अपने राज्यों में भी रख लेते जहां आपकी सरकार है।
विपक्ष का काम बोलना है, रास्ता दिखाना, हम दिखा रहे हैं और दिखाते रहेंगे।
भाई अभी तो अभी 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 सरकार आपकी बनी है तेलंगाना में, तेलंगाना में आपने क्यों नहीं Deputy Speaker का पद दिया BJP को? वहां तो बीजे भाई वहां खाली है, वहां तो वहां भी तो बीमार पड़ सकता है स्पीकर, वहां भी तो स्पीकर बीमार पड़ सकता है ना, वहां तो नहीं दिया।
आप मांगते हम देते, भाई BJP ने आपसे, आप वन वे चल रहे हैं, BJP ने मांगा।
और जहां आपकी सरकार है और जहां आपकी सरकार है वहां विपक्ष को क्यों नहीं दिया?
भाई सुनिए मेरी बात रंजीत कुमार जी, मेरा सवाल है कि BJP ने विपक्ष का पद मांगा, फिर देखो आप सुनते नहीं हो।
भाई आपने आपने भाई मैं कह रहा हूं हिमाचल प्रदेश में आपकी सरकार है, हिमाचल प्रदेश में Deputy Speaker और स्पीकर दोनों आपकी पार्टी के हैं, कुलदीप सिंह पठानिया स्पीकर हैं और विनय कुमार Deputy Speaker हैं, दोनों ही Congress के हैं।
भाई जहां जहां हमारी सरकार है विपक्ष को आवाज उठानी चाहिए थी, वहां बोलना चाहिए था, उन्होंने मांगा नहीं, उन्होंने मांगा नहीं। भाई रंजीत, रंजीत कुमार जी,
कर्नाटक में भी यही स्थिति है, कर्नाटक में भी आप देखें कि Congress के स्पीकर और deputy speaker, deputy speaker R M R M Lamani, ये ये दोनों दोनों जो हैं वो आपकी पार्टी के क्यों हैं भाई?
रंजीत कुमार जी, विपक्ष ने मांगना चाहिए था, उनका उनको मांगना चाहिए। फिर तो आप तो पहाड़े पड़े जा रहे हैं, सुनते नहीं हो, आप सुनते नहीं हो। भाई विपक्ष को मांगना चाहिए ना, जैसे आज हम मांग रहे हैं।
भाई नैतिकता की ज़िम्मेदारी से मांगना चाहिए, हम देते, मांगा तो है नहीं, बिना मांगे कौन किसको क्या देता, हम तो मांग रहे हैं।
वाह, बहुत बहुत शानदार।
आप ले लीजिए स्पीकर, Deputy Speaker दे दीजिए, आज जरूरत है, आज जरूरत है।
भाई संसदीय परंपरा जो है ना, परंपरा परंपरा मांग के अगर निभाई जाए, अगर परंपरा निभाने के लिए अगर अगर तो फिर परंपरा ही क्या हुई भाई?
नहीं शानदार तो आपने मांगा नहीं।
जब उसके लिए लड़ना पड़े, उसके लिए लड़ना पड़े, उसके लिए मांगना पड़े, तो फिर परंपरा का सम्मान कहां रहा?
अरे भाई हम तो मांग रहे हैं, मांगने पर भी नहीं रहे, हम तो मांग रहे हैं अजय कुमार जी, अजय रंजीत कुमार जी, हम तो मांग रहे हैं, ये, ये मांग कर भी नहीं दे रहे हैं।
परंपरा का सम्मान कहां रहा? Shivam Tyagi, Shivam Tyagi, क्या संसदीय परंपरा, भाई एक मिनट, एक मिनट, आपकी बात पूरी होगी Jagdish Sharma.
आप चित भी अपनी और पद भी अपनी, आप चित भी अपनी और पद भी अपनी।
मैं कह रहा हूं कि अगर कोई अच्छी संसदीय परंपरा है, आप चाहते हैं कि उसका पालन हो, तो आपको भी पालन करना चाहिए, और अगर उसके लिए लड़ना ही पड़ा तो फिर उस परंपरा को का सम्मान कहां रह गया? ये कह रहे हैं Shivam Tyagi कि भाई आपने मांगा नहीं इसलिए इन्होंने दिया नहीं। Shivam Tyagi,
<laughs> कौन सी परंपरा इस देश में, ऐसी कोई परंपरा इन्होंने डाली ही नहीं कभी।
हाँ। हाँ।
उन्नीस सौ बावन का नेहरू का चुनाव, उन्नीस सौ सत्तावन का नेहरू का चुनाव, उन्नीस सौ बासठ का नेहरू का चुनाव, फिर उसके बाद सड़सठ का चुनाव, फिर उसके बाद उनहत्तर, बहत्तर, ये तमाम तरह के जो चुनाव रहे, इनमें कोई Deputy Speaker नहीं दिया गया विपक्ष को, कभी नहीं दिया गया। इन इतने साल दर साल में जो है सेवेंटी फोर तक कोई Deputy Speaker का पद जो है वो कभी विपक्ष को नहीं दिया गया।
हम्म
छोड़ दीजिए, ये तो पुराना समय हो गया। इसके बाद आप तेलंगाना आ जाइए, उसके बाद आप हिमाचल आ जाइए, उसके बाद अगर मैं बात करूं आपका तमिलनाडु आ जाइए, उसके बाद तमाम जगहों पर कर्नाटक में आ जाइए, किसको दिया डिप्टी पद, स्पीकर का पद भाई? नहीं दिया आपने। तो नेहरू से लेकर राहुल तक जो है आज तक कभी अपने अपने समय में ज्यादातर किसी को दिया ही नहीं। आज आप कहते हो कि नहीं नहीं हमें Deputy Speaker का पद चाहिए, पद को भी छोड़ दीजिए। इस देश के डिफेंस मिनिस्टर ने और इस देश के गृह मंत्री भी वहां पर थे, ये कहा कि पहले स्पीकर पद का चुनाव हो जाने दीजिए, उसके बाद बैठकर हम सब बात करेंगे।
हम्म हम्म
ये तो पावर पॉलिटिक्स हो गई, ये तो ब्लैकमेल करने वाली स्थिति हो गई कि नहीं नहीं पहले आप जो है Deputy Speaker तय कीजिए, उसके बाद हम स्पीकर पर समर्थन देंगे। मैं मानता हूं कि आ, कहीं ना कहीं अगर हम बात करें स्वतंत्रता और प्रणाली की, तो बेहतर स्वतंत्रता और प्रणाली तो यही होती कि हम कहीं ना कहीं जो है आ, स्पीकर पद पर जो है आ, अपना कैंडिडेट देते ही नहीं। और कैंडिडेट, दलित कैंडिडेट देने का इतना ही इनको लगता है कि जरूरी है, आवश्यकता है या इनकी राजनीति है, तो मैं तो कहता हूं उनको लीडर ऑफ ऑपोजिशन बना दीजिए ना, सुरेश जी को बनाइए, लड़ाइए, या फिर वो सिर्फ अपने लिए ही रखा हुआ है पद? बिल्कुल नहीं। राजनीति करने से कोई होगा नहीं। एक जमाने में इस देश की राष्ट्रपति को राष्ट्रपत्नी कहने वालों के लिए आज इतनी बुरी हालत हो गई है कि जहां पर वो स्पीकर पद जीत भी नहीं सकते, स्पीकर अपना बना भी नहीं सकते, बावजूद उसके एक नाम को पुश किया जा रहा है
अरे बेटी पढ़ाओ बेटी पढ़ाओ भी तो प्रधानमंत्री ने कहा था।
हाँ, लेकिन
सिर्फ राजनीति के लिए।
आप इतिहास में चले
और मैं
लेकिन मैं कह रहा हूं Shivam
जाते हैं,
तो सिर्फ एक ही चीज कहना
Tyagi,
आप इतिहास, बेटी
चाहता हूं कि संसदीय
Shivam Tyagi इसमें,
पढ़ाओ और बेटी पढ़ाओ किसने कहा
परंपराओं की बात
Shivam Tyagi
था?
ना ही
भाई अगर
हैं
Congress करे तो ज्यादा बेहतर।
अगर अगर कोई स्वस्थ संसदीय परंपरा है तो उस परंपरा का निर्वाह करने में, उसे निभाने में इतनी भी इतनी भी इतनी भी कंजूसी क्यों भाई?
मुजफ्फरनगर में, मुजफ्फरनगर में लड़की और लड़की की बात किसने करी थी?
अगर ये काम BJP और एनडीए के लोग भी तो कर सकते थे ना, वो कह सकते थे कि भाई हाँ Deputy Speaker का पद अगर देखा जाए तो ठीक है कि Congress के समय में एक अलग तरह की परंपरा रही, लेकिन बाद के समय में अगर देखें पीवी नरसिम्हा नरसिम्हा राव के बाद से अभी तक ये एक परंपरा जैसी रही है। हालांकि बी, बीच में बीच में अगर पिछला पांच साल छोड़ दिया जाए तो Deputy Speaker का पद रहा ही नहीं।
नरसिंह राव के समय जी।
जब तो अगर इसके अलावा देखा जाए तो विपक्ष को दिया जाता रहा है, तो भाई कह देना चाहिए था अगर आपको भी ये लड़ाई नहीं लड़नी थी तो ये शुरुआत ही अगर अगर आपको बहुत खराब नोट पे नहीं शुरुआत करनी थी तो आपको एक कह देना चाहिए था कि हाँ भाई चलिए हम दे देंगे।
राइट नहीं तो हमने तो हमें हम तो अभी भी कह रहे हैं, हम अभी भी कह रहे हैं, कहीं कोई दो राय नहीं।
हम्म
हमने तो कहा, बारंबार कहा, अगर हम इस बात को कह रहे हैं कि स्पीकर पद पर जो है कंसेंसस बिल्ड किया जाए
कह दो दे देंगे, झगड़ा खत्म।
हम्म
और Deputy Speaker के लिए हम सब यही हैं, डिफेंस मिनिस्टर भी वही हैं, देश के गृह मंत्री भी वही हैं, सभी भाजपा और एनडीए के नेता भी वही हैं, हम बैठकर बात करने के लिए तैयार हैं, मतलब हम तैयार हैं, हम बिल्कुल उस बात से कहीं नहीं भाग रहे हैं।
हम्म हम्म
लेकिन आप अगर प्रेशर बनाकर ये चीजें करना चाहते हो तो लोकतंत्र में और संसदीय प्रणाली में उसकी कोई जगह नहीं है कि आप हमें किसी चीज पर वादा दीजिए तो ही हम जो है एक संसदीय परंपरा का पालन करेंगे।
डबल इंजन पर प्रेशर कौन बना सकता भाई?
परंपराएं कहीं दबाव से पालन किया जाता है क्या? बिल्कुल नहीं।
डबल इंजन पर प्रेशर
हम्म।
अगर वो इस बात को मानते तो मैं मानता हूं कि कहीं ना
कौन बना सकता है? ये तो
नहीं तो नहीं भाई, अगर देखिए मैं मैं मानता नहीं कंसेंसस, जब अगर कंसेंसस बनाने के लिए प्रयास तो दो तरफा होने चाहिए ना Shivam Tyagi, प्रयास तो दो तरफा होना चाहिए।
कहीं अगर वो स्पीकर पद के लिए कंसेंसस बिल्ड होता तो उसके लिए Deputy Speaker पद के लिए अवश्य बात होती।
अगर आप भी अड़े रहेंगे और वो भी अड़े रहेंगे तो कभी भी किसी मुद्दे पे कंसेंसस नहीं बन पाएगा, कभी सर्वसम्मति नहीं बन पाएगी। सर्वसम्मति बनाने की बात pm modi कर रहे हैं, लेकिन पीएम के कहने के बावजूद इतने बड़े फैसले पे, इतने बड़े आ, आ, मसले पे अगर सर्वसम्मति नहीं बनाई जा रही है, और वो भी तब जब शुरुआत हो रही है एक नई सरकार की, एक नए सदन, एक नए पार्लियामेंट में हम नई शुरुआत करने जा रहे हैं, अगर तब भी अगर हम सर्वसम्मति बनाने को लेकर के अगर प्रतिबद्ध नहीं दिखते हैं तो हमें लगता है कि आगे भी ऐसे ही समय बर्बाद होता रहेगा छोटी छोटी चीजों में।
हम नहीं, मैं मानता हूं कि रंजीत जी बिल्कुल ऐसी बात नहीं है। हम तैयार हैं, हम तो कहते हैं फिर से हम चाहते हैं संवाद स्थापित हो, हम चाहते हैं कि लोकतंत्र में किसी को दबाव की राजनीति नहीं करनी है, हम चाहते हैं कि पक्ष हो चाहे विपक्ष हो, सदन चलाना हमारी जिम्मेदारी है, लेकिन सदन में सहयोग विपक्ष से अपेक्षित है।
हम्म हम्म
जनता ने अगर इस बार उनके एमपीज को बढ़ाकर भेजा है तो उसका इशारा साफ है कि जनता इस देश में लोकतंत्र के मंदिर में बहस चाहती है, डिस्कशन चाहती है, डिस्कोर्स चाहती है, ना कि गुंडागर्दी चाहती है।
ठीक है, जरा एक बार बादल देवनाथ को भी इस बहस में शामिल करते हैं।
जनता नहीं चाहती कि संजय सिंह फिर से कोई जो है शीशा तोड़े, फिर से किसी महिला मार्शल का अपमान करे।
बादल देवनाथ,
जनता चाहती है बहस हो और मुद्दों पर बहस हो।
हाँ हाँ ठीक है, बादल देवनाथ भाई, जब स्पीकर देखा जाए तो मतलब सरकार बनने के बाद ये पहली आमने सामने की लड़ाई है, बड़ी लड़ाई थी। अगर वाकई विपक्ष इस, इस लड़ाई को लड़ना चाहता है तो कम से कम पहली लड़ाई में तो एकजुट रहता। क्या पहली लड़ाई के पहले ही बिखर गया विपक्ष? ये आपका गठबंधन बिखर गया? अगर नहीं बिखर गया तो ममता बनर्जी क्यों साथ नहीं है?
देखिए, पहले सबसे पहले आपको कहना चाहता हूँ, ये राहुल जी अभी भी जूनियर लीडर है, अभी भी। पार्टी एक आदमी मान लीजिए दीदी ने इंडिया इंडिया गठबंधन बना दिया, दीदी खुद कहा मेरा काम है सबको एकजुट करना, भाजपा के खिलाफ लड़ाई करना।
हम्म।
दीदी ने दीदी ने बोला आपके पास, वो मोदी ने बोला आपके पास चार सौ बार, दीदी ने बोला इस बार पगार पार, पूरा लड़ाई हुआ पूरा देश में। इसके इसके बाद मोदी जी को 240 सीट मिला, 240 में अटक गया। देखिए पूरे देश के अंदर सबसे ज्यादा अनुभवी पॉलिटिकल लीडर ममता बनर्जी है। सात बार का सांसद, तीन बार का विधायक, तीन बार का सेंट्रल मिनिस्टर, तीन बार का मुख्यमंत्री, इतना अनुभवी पूरे देश के अंदर अभी नहीं है। इंडिया गठबंधन के अंदर कोई नहीं, कोई भी नहीं है। लेकिन एक बार भी कोई ना खड़गे जी, ना सोनिया गांधी, ना राहुल जी, प्रियंका जी, कोई भी पार्टी के जनरल सेक्रेटरी, पार्टी के चेयरपर्सन, पार्टी के मुख्य सभा प्रेसिडेंट ममता दीदी के साथ कोई भी संपर्क नहीं किया, कोई भी नहीं किया।
जगदीश Jagdish Sharma, Jagdish Sharma भाई आप,
लेकिन अकेला जो डिसीजन लिया, ये इंडिया गठबंधन को तोड़ने का कोशिश, क्योंकि 99
जी जी।
हाँ देखिए जरा बादल देवनाथ का दर्द दर्द समझिए कि भाई भाई जिसने जिसने इंडी इंडिया गठबंधन बनाया, जिसने उसकी नींव रखी, वो लोग जो, वो तो पहले कुछ लोग निकल गए, जो बचे हुए हैं वो भी कितनी तकलीफ में है जरा देखिए।
सीट इनको मिल गया। इसलिए के बाद मैं ये भी कह रहा हूँ, कोई भी पॉलिटिकल पार्टी के साथ बात ये जो राहुल जी बोल रहे हैं ना, उसके साथ उसके साथ
ये।